हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar education clinic. आज हम बात करेंगे कि बहुत सारे लोग वेट बढ़ाने के लिए, हेल्थ को प्रमोट करने के लिए, आ, मसल्स के लिए, भूख ज़्यादा लगने लगे, इसलिए बहुत सारी दवाइयाँ लेते हैं आ, अपने लेवल पे, पर्सनल रिकमेंडेशन से, फार्मासिस्ट से या किसी ना किसी सोर्स से वो पता कर ही लेते हैं, या जिम के लेवल पे इंस्ट्रक्टर से भी मालूम कर लेते हैं। तो वो दवाइयों का जो कॉम्बिनेशन है, it's very dangerous, वो आपके लाइफ के लिए बहुत ख़तरनाक है। ना केवल उसके साइड इफ़ेक्ट हैं बल, बल्कि उससे आपकी जो वाइटलिटी है, जो हेल्थ है, वो कंटिन्यूसली ख़तरे में पड़ जाती है और उसके फिर बाद में बहुत सारे गलत परिणाम आप देखते हैं। तो आज हम बात कर रहे हैं स्वास्थ्यवर्धक कैप्सूल, और जीवन कैप्सूल्स, सिप्लेक्टिन, डेक्सोना, इस तरह के जो कॉम्बिनेशंस ऑफ मेडिसिन बहुत सारे लोग लेते हैं। और कुछ लोग वो दवाइयाँ लेके आते हैं कि इवन इवन क्लिनिक में दिखाते हैं, बात करते हैं कि डॉक्टर साहब ये दवाइयाँ हम ले रहे हैं, ये दवाइयाँ हम क्यों नहीं ले सकते, ये बहुत अच्छी दवाइयाँ हैं, इनसे भूख लगती है, इनसे हमें अच्छा लगता है, we feel energetic, we feel healthy, और काफ़ी अच्छा एपेटाइट हो गया है, काफ़ी अच्छा खाना खाते हैं, हेल्थ बन गई है। तो इस तरह की सारी चीज़ें आप देखेंगे। तो आ, सबसे पहले मैं आपको एक क्लियर बात बताना चाहता हूँ कि आ, इंसान का बच्चा इंसान का बच्चा ही रहेगा। यानी आपका जो शारीरिक शरीर है, जो आपकी बॉडी है, जो आपकी फिज़िक है, जो आपकी लंबाई चौड़ाई है, जो आपकी मॉर्फोलॉजी है, वो वैसी ही होगी जैसे आपके माँ बाप होंगे। यानी एक इंसान की हाइट और उसका जो बॉडी है पूरा, वो डिपेंड करता है उसके पेरेंट्स पे, यानी जेनेटिक वे से उसको हम देखेंगे, यानी माँ बाप पे ही बच्चे होते हैं। ऐसा नहीं हो सकता कि माँ बाप हमारे साढ़े पाँच फुट हाइट वाले हैं तो हम साढ़े छः या सात फुट के हो जाएं या छः फुट के हो जाएं, ऐसा बिल्कुल कभी नहीं होता है। तो हमारे जेनेटिक कोड में एक जितने कैपेसिटी है उसी के हिसाब से हमारी लंबाई चौड़ाई हाइट होगी। उसको हम बहुत ज़्यादा यदि प्रभावित करते हैं किसी दवाई से या किसी एक्सरसाइज से या किसी हार्मोन से या स्टीरॉइड से, तो ये हमारे लिए घातक हो सकता है, ये हमारे लिए जानलेवा हो सकता है। अब मैं एक दूसरी बात पे आता हूँ और मैं आप सब लोगों से ये क्वेश्चन पूछता हूँ, एंड I hope कि आप सब लोग कमेंट्स बॉक्स में ये रिप्लाई भी करेंगे कि आप इस बात से सहमत हैं या नहीं। हाथी का बच्चा घास खाने के बाद हाथी बन जाता है और घोड़े का बच्चा भी घास खाने के बाद एक घोड़ा बन जाता है। और हिरन जिसको आप देखते हैं कि वो बहुत ही ज़्यादा एनर्जी वाला एनिमल है, पूरे दिन दौड़ता रहता है, वो भी घास खाता है। तो तीन बहुत सख्तशाली जानवर जो कि उनका जो खाना है वो बेसिक घास है, या फिर इंसान जब जानवर के पास आजकल पहुंच गया है तो वो उसको बिस्कुट या चना कुछ खिला देता है। लेकिन आप बेसिक बात को समझिए कि हाथी का जो शरीर है या घोड़े का जो शरीर है या हिरन का जो शरीर है, वो उसके जेनेटिक कोड के कारण और उसके अंदर जो हार्मोन्स हैं और जो उसके बॉडी के ऑर्गन्स हैं उसके कारण इस तरह का बना है। वैसे ही इंसान का शरीर उसके जेनेटिक कोड और उसके हार्मोन्स के कारण ही जित बनता है। इस इसीलिए हम वैसे ही होते हैं, हम वैसे ही इतने शरीर में वैसे ही दिखते हैं जैसे कि हमारे पेरेंट्स। तो किसी भी सोर्स से, किसी भी कारण से, वो स्टीरॉयड हो, वो हार्मोन्स हो या वो किसी दूसरे तरह की दवाएं हों, यदि आपके बेसिक स्ट्रक्चर को, बेसिक एनाटॉमी को और बेसिक शरीर को, लंबाई चौड़ाई को प्रभावित कर रहा है यदि कोई भी फूड, तो वो आपके लिए खतरनाक है, वो आपके लिए जानलेवा साबित हो सकता है। अब मैं दूसरी बात पे आता हूँ। सिप्लेक्टिन एंड डेक्सोना दोनों ही स्टीरॉयडल मेडिसिन है और स्टीरॉयड के साइड इफेक्ट से आपको भूख लगती है, ना कि स्टीरॉयड भूख लगाने की कोई मेडिसिन है। तो स्टीरॉयड किसी भी फॉर्म में, वो सिप्लेक्टिन हो, वो डेक्सोना हो, या फिर वो साइपोन कैप्सूल हो, या फिर वो सिरप हो, आप कभी भी वो ना लें। यदि कोई डॉक्टर किसी स्पेसिफिक कंडीशंस में वो प्रेस्क्राइब करता है तो तब उसको लिया जा सकता है, otherwise with the consultation of the pharmacist या पर्सनल CONSULTATION से किसी भी तरह का steroid in the form of Cypon capsules, Ciplactin, Dexona या उस साल्ट का कोई भी, उस कैटेगरी का कोई भी दवाई आपके लिए घातक हो सकता है, आपका बीपी बढ़ा सकता है, आपको दिल का दौरा पैदा कर सकता है, दिमाग का दौरा पड़ सकता है, स्किन डिसीज़ हो सकते हैं आपको, और आपकी बॉडी में हीट यानी कि आपको अल्सर हो सकते हैं पेट के इससे। तो ये आप ना लें। अब हम आते हैं पौरस जीवन या स्वास्थ्यवर्धक कैप्सूल्स पे। ये दोनों ही कैप्सूल्स आयुर्वेदिक हैं। आप बीकासूल या पौरस जीवन या स्वास्थ्यवर्धक या कोई और मल्टीविटामिन्स या कैल्शियम या प्रोटीन पाउडर ये आप ले सकते हैं normally, but I personally recommend you, I personally advise you कि इन कैप्सूल्स के बजाय आप नेचुरल फ्रूट्स खाएं। आपको यदि भूख कम लगती है तो फ्रूट जूस पिएं, यदि आपकी बॉडी में कम कैलोरी है तो आप बनाना खाएं, और यदि आपको अच्छा प्रोटीन चाहिए तो सोयाबीन खाएं, अंडे खाएं, आप कटहल खाएं, आप अखरोट बादाम खाएं, आप दूध पिएं। तो ये नेचुरल वे जो है वो बहुत ही ज़्यादा स्टेबल होगा, वो हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होगा और वो बहुत प्रोलॉन्ग्ड होगा और उसके साइड इफ़ेक्ट भी बहुत कम होंगे। एंड रेगुलर बेसिस आप व्यायाम करें, साइकिलिंग करें, एरोबिक्स करें और पेट की एक्सरसाइज करें, जिससे कि आपको नॉर्मल अच्छी भूख लगेगी और आप अपनी को क्लीनिंग, कॉलोन क्लीनिंग यानी सुबह अच्छे से पेट साफ होने के लिए तीन से चार लीटर पानी पिएं और अपने खाने में आप जितना फाइबर, जितना नेचुरल वेजिटेबल्स, फ्रूट्स लेंगे वो आपके लिए हेल्पफुल होगा। यदि आपको अच्छी कैलोरी चाहिए तो आप बनाना में बहुत अच्छी कैलोरी होती है, वो आप अपने फूड में शामिल कर सकते हैं। So that is a natural way. स्वास्थ्यवर्धक कैप्सूल्स का जहाँ तक सवाल है या फिर पौरस जीवन का सवाल है, ये आयुर्वेदिक है, इसके बहुत ज़्यादा कोई क्लिनिकली रजिस्टर्ड साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आप ये एक कैप्सूल सुबह शाम, यदि आप फील करते हैं कि आपको भूख कम लगती है या आप कमज़ोर हैं, तो सुबह शाम एक से तीन महीने खा सकते हैं। But I personally advise you कि आप अपने डॉक्टर से, अपने फिजिशियन से अपना डाइट फूड डिस्कस करें, और यदि डॉक्टर को लगता है कि आपको किसी एंजाइम्स या मल्टीविटामिन्स या किसी आयुर्वेदिक बूस्टअप के लिए, मतलब जो आपकी एपेटाइट है या हेल्थ बूस्टअप के लिए आपको किसी दवाई की आवश्यकता है, तो वो आपको रिकमेंड कर सकते हैं, बट specialist से CONSULTATION के बाद ही आप ये फैसला करें। Thank you very much and take care yourself.